आज हम लोग किच्छन ट्रॉली के बारे में बात करने वाले हैं किच्छन ट्रॉली के टेक्निकल स्पेसिफिकेशन हम लोग देखेंगे और वो हिसाब से जो मैनुफेक्टरर है या आप अगर किसी कॉंट्राटर से काम करवा के ले रहे हैं तो कितना रहीट जाता है कि बहुत सारे किसे प्रये आज जाता है कि 都是 यहां पर केचेंट ट्रॉइज मैनेफेक्ट्र हो जाती है यहां पर कार्पेंटर काम कर सकते हैं या आप केचेंट ट्रॉइज यहां पर पैनेफेक्ट्रिंग फैसलेटीज है यहां पर किचेंट ट्रॉइज जो है यहां इसका ही रेट्स और उसका टेक्निकल स्पेसिपिकेशन कबर करने वाले हैं जब आप प्रक्विर करते हैं किचेंट ट्रॉइज तो आपको इस टाइप में किचेंट ट्रॉइज preach करके मेजरमेंट करके मेजरमेंट लेकर जाता है आपका क्या रिक्वार्मेड काहां पर कर रहा है काहां स्थार आ हैं आपको जोटेडीश आपको इसाला मेजरमेंट ले लेता है और वह सब से clear कर देता है manufacturing को दे देता है manufacturing होने के बाद आपको इस टाइप में जो फोटो में दिखा है उस टाइप में ट्रॉली साइट पे आ जाती है SS की अभी SS बोलें के stainless steel में तो में त्री टाइप आ जाते हैं SS 202, SS 304 and SS 316 तू जू आपको सस्ता आ जाता है basically economical cost wise यह सबसे lower grade stainless steel का basically stainless steel का grail इसमें nickel coating कितना है ना तो वो basis पे इसका grade final हो जाता है जैसे nickel coating increase हो जाता है तो उसका rusting होने के chances भी बहुत काम हो जाते आपका रस्टिंग नहीं होगा basically रस्टिंग नहीं हो अगर जहां पी humidity वगरा रहेगा या जहां ज्यादा पानी का मिस्स यहां पे कितन टॉली में तो पानी का सकते हैं तो 202 और 304 का आपको डिफरेंच पदा चला कि निकल का परसेंटेज ज्यादा होने से इस बेटर इस बेटर बिसादर प्रैक्टिस आप ट्रॉली जो भी रहेगा 304 के लिए ही जाहिए अगर आप अगर आप सी समुंदर के किनारे रहते होगे लाइक मुंबए है विशागा पटनम है तो आप वहां पे आप 316 के लिए 316 के लिए इंसेस्ट कीजिए क्योंकि हुमिडिटी जादा रहता है तो 304 का रस्टिंग का चांस जादा रहता है तो बेटर की एक ही बार करेगे आप आपको और चाहदा लगेगा बट गो फर 316 कि अभी इसमें क्या रहता है कि ट्रॉइली में एक तो पहले ओ फ्रेम बनाते जो आपको यह एसस का जो फ्रेम दिखाए दे रहा है उसमें खोल्स रहते है और एक बास्केट रहता है बास्केट रहता है यह फ्रेम जब ही विए जो डिस्कस करेंगे तो आप फ्रेम जो भी है गोफर 25 ल e-25 इर उसमें भी एससमें जो प्ला आपका हैलो सेक्षन आए इसमें भी लाइट मीडियम और हेवी ड्यूटि आता है तो भी फ्रेम ग्वाइम प्रेम रहेंगा हैनो फ्रेंग जो रहेगा हैं पचीस बास्केट र बास्क केस में उसका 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 जो तया में युट्ट के उधे हैं चैसे जो लिख्या रहता है उसकर और पांच अमियर घ्रेदा पहलं साइब स middle-ible く ऐसमियर का प्रेंगा है उसके बाद यह बास्केट एक फ्रेम पे बढ़ता है एक फ्रेम रहता है जो यह में फ्रेम में सब फ्रेम रहता है और सब फ्रेम और में फ्रेम और चैनल को पनेक रहते हैं तो उसके सबसे वह स्लाइड हो जाता है तो आप वह 20-20 का रहेगा तो भी सब्विशेंट है तो हमे और 4 mm के रोड से बना हो यह पूरा मेटरियल 304 का चाहिए यह आपको दिखाए दे रहा है यह चैनल है बिसे के लिए चैनल है उसके नीचे जो दिख रहा है वो छोटा फ्रेम है और उसके बाद यह बसकेट है बसकेट रिमोबल रहता है आपको यहां पर ओपन अप में भी द आप वाली सेलेक करते टाइम चैनल में दो टाइप आते हैं एक नॉर्मल क्लोजिंग और दूसरा सॉप्ट क्लोज सॉप्ट क्लोज मींस आप जब ड्रावर को प्रेस करते हैं एंड में जाके आपने आप क्लोज हो जाएगा नॉर्मल में आपको वहां वो पुजिशन तक नखेलना पड़ता है इसमें भी चैनल में भी बहुत सारी कंपनीज आ जाती है जो मैं यूज करता हूँ तो टॉप रेंज अगर देखेगे तो हैपले हैटिज और्मा का है उसमें भी दो टाइप आता है एक आता है नॉर्मल और दूसरा आता है सॉप क्लोज तो सॉप क्लोज नॉर्मल अगर आप हम लोग हेटिज का चैनल लेते हैं अभी मैक्सिम्म जो मींड ट्वाली रहता है आपना जहां पर वर्किंग प्लाटफॉर्म है वो 24 इंचेस तो 27 इंचेस रहता है तो के टो टोटल डैप औ अपने हिसाब से उसका डेप लेते हैं तो अभी आप जो चैनल सेलेक्ट करेंगे एक ही वार यूज स्पेंड इट अगर आपका बजट रहेगा तो गो फॉर हैप ले या हैटिज और नॉर्मल रेंज रहेगा मिल्स अगर आपको सॉप क्लोज नहीं चाहिए तो भी चलेग अगर आप सॉप क्लोज को जाते हैं तो थाउजन रूपीज हो जाएगा तो यहां पर क्या होता है कि 9 या 10 ड्राओल हो जाते हैं आपका अगर लेता हूँ में तो आपका टोटल चैनल का कॉस्टिंग 2,000 हो जाएगा लेकिन आप वही अगर हैटिज का नॉर्मल को जाते हो तो पांच हजार जाएगा तो आपके हिसाब से कंसिडर कर सकते हैं मैंने यहां पर कॉस्टिंग दिया हूए अगर आपका एसेस तू जुराटू रहेगा और अगर नॉर्मल इपको या इनॉक्स का चैनल रहेगा तो आपको रेट रनिंग फूट को 25 रुपे पड़ेगा अगर एसेस तू जुराटू विद हैटिज चैनल रहेगा तो आपका रेट 3,000 के असपास जाएगा सेमें SS304 विद इपको चैनल रहेगा तो 3,400 रुपेज रनिंग फूट होता है और SS304 विद हैटिज चैनल इस नाट साथ क्लोज तो 3,800 के असपास आपका रेट पड़ेगा यूजिली जो ट्रॉली जो गिनते है यह जो ट्रॉली जितना यहां से लेके यहां तक आ रहा है उतना ही मेजरमेंट देना पड़ता है बहुत सारे जग्रेट क्या करते हैं की से काम लगाएगे आप रेट कम प्रंपार करते हो एक गुलता है 2,000 दूसरा मुलता है 1,5 parar आपको लगता है 2,000 वरा सस्ता है लेकिन जो concept पर आता है तो पूरा सिलेंड रहता है वहां पर बैटता नहीं है जहां पर सिलिंड्र रहता है वहां पर ट्रॉइलिग आता है लेकिन जब organization देखेंगे तो fitness भी रूम तर यहां श्यम्नटेंग धरماंंतर टुम्ड़chineब अगर आपको ट्रॉइली करना है तो 3800 रॉनिंग फूट को लगेगा अगर आपका आट फूट लेंद एट फूट लेंद में सामने वाला अगर एड़ दस का किचन है एट फूट सामने वाला फ्रंटेज और 3 फूट अगर एल है तो ओर वाली क्या होता है कि आपका देड़ पूट नीचे और यहां पर देड़ फूट निकल जाता है तो पांच और तीन आट फूट तो आट इन्टू आट इन्टू आपको तीस से बतीस हजर का इसस थी जूर फूर का टॉट लगता है अगर आप नीचे वाला इसस तू जूर टू और नॉर्मल अगर जाते हो तो इसका कॉस्टिंग आपका जो है अरूंड तीस परसंट से बढ़ जाता है जहां पर 3-0 और हैटेज का चैनल कंसेडर करते हो तो तो यह जस्ट हमारा डिसकुशन या रेट्स थे यह रेट्स इसका वरकिंग नहीं है क्योंकि यह मैंने स्पेशल मैनिफेक्ट्र रहते हैं ज प्रोफिट लोड कर देते हैं अगर आपके आसपास यहां पर रहेगा बंदा तो आप उससे जा सकते हैं आपको और थोड़ा पास बेनिफिट मिल जाएगा यह बनाया हुआ किचन है यहां पर अगर देखेंगे तो यह दो शटर है यहां पर त्री ट्रॉले जो वाइट व और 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 यहां आपका आःवरी कलर में तो राइट साइड का यह सिन है यहां पर उसके बाद तीन ड्रार दिये एक यह स्जिएं कि जरुछ से सिंगल शतर है चोटे डीशेश या पैन अगरा रखने के लिए वह इसली होता है क्योंकि जब आप कुकिंग अगरा करते हैं तो अगर वह सामने रहेगा या राइट हैंड पे रहेगा तो वर्किंग के लिए बहुत अच्छा आराम से हो जाता है okay thank you thank you for the watching the analysis of